यासिर भाई, स्वागत है आपको Argus News में। ओ्बाल्‌र्ड टेस्ट चैंपियनशिप में अभी कुछ ही घंटा बाकी है, आपकी पसंदीदा टीम कौन सी है और क्यों?
अगर आप क्रिकेटिंग सेंस में बात करें तो दोनों ही टीमें बड़ा ही अच्छी क्रिकेट खेल रही है, जिसकी वजह से लोग फाइनल में आए हैं। देखिए, न्यूजीलैंड मुझे टीम उनकी, मैं न्यूजीलैंड में लीग भी खेला हूँ, मुझे वहाँ के लोग, वहाँ के जो प्लेयर्स हैं टीम, मुझे वो भी बहुत अच्छी लगती है। इंडियन टीम में भी बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, बड़े ही स्किलफुल प्लेयर हैं। मगर अगर आप देखते हैं कि एशियन टीम अगर है तो इंडिया की टीम एशियन है, तो मेरा थोड़ा सा जो है पल्ला जो है वो जो है जो मेरी फेवरेट टीम अगर आप पूछते हैं तो मुझे तो मेरी जो फेवरेट टीम है वो इंडिया की है, इंडिया ही है। मगर उसके साथ साथ मैं चाहता हूँ कि एक अच्छा फाइनल हो, पाँच दिन का फाइनल जो है वन साइडेड ना हो, अच्छी क्रिकेट देखने को मिले, क्योंकि इंडिया न्यूजीलैंड की अगर आप टीम देखें बहुत ही अच्छी, सारे ही फॉर्मेट्स में अगर आप देखें कि वो नंबर वन और आईसीसी रैंकिंग अभी जो अनाउंस हुई उसमें नंबर वन पे है, वन पे है, तो एक अच्छा फाइनल देखने को मिले ऑब्वियसली।
भारत के लिए न्यूजीलैंड का पेस अटैक कितना मुश्किल हो सकता है?
न्यूजीलैंड अटैक के बारे में अगर आप बात करें तो देखें, न्यूजीलैंड के पास भी जिस तरह इंडिया के बात की जाती है कि उनकी जो बेंच स्ट्रेंथ है, उनके fast bowling, batting, spin department देखें, सारे ही एरियाज जो कवर होते हैं। और न्यूजीलैंड का भी पास ऐसे हैं कि अगर आप देखें जो भी वो जो टेस्ट सीरीज़ इंग्लैंड के ख़िलाफ़ खेले हैं, पहले मैच में भी वो बड़ा अच्छा खेले, दूसरे मैच में भी उन्होंने इंग्लैंड को टेस्ट मैच हराया और अपने छः प्लेयर्स को उन्होंने रेस्ट कराया। तो अगर आप उनकी फास्ट बॉलिंग देखें, काइल जेमिसन एक नए उनके फास्ट बॉलर हैं, बड़े ही उनका हाइट है और वो बड़े ही एग्रेसिव किस्म के पेस के साथ बॉलिंग करते हैं। और अगर उनकी एक्सपीरियंस को अगर देखा जाए तो नील वैगनर, ट्रेंट बोल्ट और टिम साउदी हैं, तो बड़ा ही मुश्किल होगा टीम बनाना उनको उनके लिए, क्योंकि एक आधे प्लेयर, एक आधे फास्ट बॉलर को उनको बिठाना पड़ेगा पिच की कंडीशन देखते हुए।
मैदान पर विलियमसन और कोहली की लड़ाई कितनी दिलचस्प होगी ये लड़ाई?
दोनों ही प्लेयर ऐसे हैं कि ये उन सारी सारे फॉर्मेट्स खेलते हैं और परफॉर्म करते हैं। और आप देखें दोनों ही कप्तान हैं, तो डेफिनेटली एक होगा, एक मुकाबला होगा ग्राउंड में। विराट कोहली की एग्रेसिव कप्तान है, उनका माइंड सेट सेट बड़ा एग्रेसिव है। ऑन the other and अगर आप विलियमसन को देखें तो वो भी एग्रेसिव है, मगर वो अपने एक्शन से नज़र नहीं आता, क्योंकि बड़े ही काम एंड कूल नज़र आते हैं पिच पे प्लेयर्स के साथ, जो जिस तरह वो अपने प्लेयर्स को हैंडल करते हैं, बॉलिंग चेंजेस करते हैं, तो बिल्कुल ही बड़े ही धीमे मिजाज के कप्तान हैं। तो बिल्कुल दोनों टॉप के प्लेयर हैं, टॉप के कप्तान हैं, तो एक अच्छा मुकाबला देखने को मिलेगा।
आप इंग्लैंड की पिच को अच्छी तरह से जानते हैं। साउथहैम्पटन में मैच के तीन दिन के बाद क्या आपको लगता है कि दो भारतीय स्पिनर अश्विनी और जडेजा निर्णायक भूमिका निभा सकते हैं?
रोज़ बोल की पिच जो है ये यहाँ पे हैम्पशायर काउंटी है, ये उनका ग्राउंड है, यहाँ पे खेलते हैं। और आपने पास में देखें कि यहाँ पे हमेशा से ही इनके पास ओवरसीज़ प्लेयर काउंटी में वो स्पिनर रहे हैं, क्योंकि पिच देखते हुए उनकी जो कंडीशन है वहाँ पे शेन वॉर्न वो अपनी जो काउंटी क्रिकेट खेले हैं छः सात साल वो हैम्पशायर के लिए खेले हैं, शाहिद अफरीदी, इमरान ताहिर वहाँ से खेले हैं, तो हमेशा से इन्होंने प्रेफरेंस स्पिनर्स को दिया काउंटी क्रिकेट में। तो देखते हुए मैं ख़ुद एक साल वहाँ पे खेला हूँ, हैम्पशायर काउंटी के लिए, तो वो हमेशा ही स्पिनर्स को सूट करती
भारत के सामने विलियमसन के प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं है। भारतीय पेस लाइनअप को कैसे देखते हैं?
है। केन विलियमसन की अगर आप खुद अगेंस्ट इंडिया परफॉर्मेंस देखें तो वो इतना अच्छा परफॉर्म उन्होंने नहीं किया हुआ। <clears throat> और बल्कि आप देखें जो करंट सीरीज़ इंग्लैंड के खिलाफ हुई, यहाँ पे भी उन्होंने स्ट्रगल किया अपनी फॉर्म को लेकर। तो प्रेशर डेफिनेटली उन पे होगा, मगर वो बड़े प्लेयर हैं। <clears throat> जब वो खड़े हो जाते हैं, जब वो भारी करते हैं तो वो उनकी कोशिश यही होती है कि वो बड़ा सौ या दो डबल हंड्रेड करें, तो वो एक <clears throat> की प्लेयर होंगे। उसके साथ कॉनवे भी हैं जो कि परफॉर्मेंस कर रहे हैं अभी सीरीज़ में, उन्होंने बड़ा अच्छा खेला, तो <clears throat> वो उनसे भी वो ख़तरा हो सकता है।
कनवे अच्छी फॉर्म में है। भारतीय टीम में युवा स्टार शुभमन गिल और पंत जैसे खिलाड़ी है। आपको उम्मीद है भारत भी बल्लेबाजी में अच्छा करेगा?
कॉनवे की अगर आप बात करें तो कॉनवे के जो डेब्यू है, इवन जो उनकी वनडे और टी ट्वेंटी का भी जो उन्होंने अभी न्यूजीलैंड से डेब्यू किया, तो बड़ा अच्छा अच्छा कैरियर उनका जो छोटा छोटा कैरियर है। बेसिकली ये साउथ अफ्रीका से इनका ताल्लुक है, वहाँ पे फर्स्ट क्लास खेले और अब ये न्यूजीलैंड मूव कर गए, वहाँ पे खेल रहे हैं और क्वालिफाई करने के बाद अब इनका डेब्यू है। मगर इनका आप थोड़ा सा पीछे चले जाएँ तो फर्स्ट क्लास के मैचेस इनके बहुत हैं, इन्होंने हंड्रेड प्लस फर्स्ट क्लास के मैचेस खेले और बड़े ही मेच्योर प्लेयर हैं। और जिस तरह उन्होंने लॉर्ड्स में बैटिंग की और उसके बाद फिर अभी बर्मिंघम में, एजबेस्टन में बैटिंग की, तो बड़े ही मेच्योर और बड़े कॉम्पैक्ट प्लेयर लग रहे हैं। तो एग्रेसिव माइंड अप सेट से जब आप जाते हैं किसी भी मैच में तो ये एबिलिटी है इंडिया की टीम की कि आपने रिसेंट पास में देखा होगा कि ये कम बैक बड़ा अच्छा करते हैं। अगर वो पहली इनिंग में अगर अच्छा नहीं खेलते या बॉलिंग अच्छी नहीं करते तो कम बैक करने की एबिलिटी है। ऑस्ट्रेलिया में हमने देखा, इंग्लैंड के खिलाफ अभी पहला टेस्ट हारने के बावजूद सीरीज जीतना, तो बड़ा ही कमाल है ये इंडियन टीम का इस टाइम। तो बड़ा ही होपफुल है कि हम लोग अच्छी क्रिकेट देखने को मिलेगी और जो बेटर टीम होगी वही जीतेगी।